आज की वीडियो में चर्चा करेंगे कि पेंशनर्स को अपनी अलग-अलग प्रकार की आय को ITR में कौन-कौन से सेक्शन में भरना है। सभी साथियों को नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल गुरुजी में। इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन मिल सके। आइए शुरू करते हैं। पेंशनर्स को जो इनकम प्राप्त होती है उसमें मुख्य रूप से नीचे दिए गए आइटम शामिल होते हैं। सबसे पहले हम ले सकते हैं पेंशन के रूप में मिलने वाला अमाउंट या फिर फैमिली पेंशन के रूप में मिलने वाला अमाउंट। तीसरा है ग्रेजुएटी का अमाउंट, चौथा है लीव एनकैशमेंट का अमाउंट, पांचवा है पेंशन के कम्यूटेशन का अमाउंट, छठा है जीपीएफ या ईपीएफ या पीपीएफ से मिलने वाला अमाउंट, नेक्स्ट है किसी प्रकार के कंपनसेशन का अमाउंट और नेक्स्ट है किसी प्रकार के लाइफ इंश्योरेंस से मिलने वाला अमाउंट। इन सभी आइटम्स को ITR में भरने के लिए हमें इनकम टैक्स की वेबसाइट पर जाना होता है और इस वेबसाइट का एड्रेस है income tax dot G O V dot I N. ये हमारे सामने इनकम टैक्स की वेबसाइट का होम पेज खुल गया है। इसमें सबसे पहले हम अपने अकाउंट में लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए यहाँ पर ये बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले हम अपना पैन नंबर भरेंगे और इसके बाद पासवर्ड भरकर कंटिन्यू करने पर हमारे सामने ये डैशबोर्ड खुल जाता है। असेसमेंट ईयर 2022-23 की income tax return को भरने के लिए यहाँ पर फाइल नाउ के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर असेसमेंट ईयर को सेलेक्ट करके ऑनलाइन मोड को सेलेक्ट कर लेंगे और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। न्यू फाइलिंग को स्टार्ट करने के बाद इंडिविजुअल को सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम ITR-1 को सेलेक्ट कर लेंगे और प्रोसीड करेंगे ITR-1 के साथ। यहाँ पर ये लेट्स गेट स्टार्टेड का बटन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। ये आपके सामने income tax return की समरी का पेज है। इसमें जैसे ही आप इस पेज पर आते हैं केवल पर्सनल इंफॉर्मेशन का जो लिंक है यही एक्टिवेट होता है। इसके बाद के जो चारों लिंक हैं ये डीएक्टिवेट होते हैं। तो सबसे पहले हमें पर्सनल इंफॉर्मेशन को कंफर्म करना है, इसके लिए हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन का पेज खुल जाता है, जिसमें आपका name, PAN number, date of birth और आधार नंबर दिया गया है। इसी के साथ आपका कॉन्टैक्ट डिटेल भी इसमें दी गई है। अगर ये कॉन्टैक्ट डिटेल ठीक है तो आप इसको ऐसे ही रहने देंगे। अगर इसमें आपको कोई चेंज करना है तो इसके राइट में एडिट का ऑप्शन दिया गया है, इस बटन को आप क्लिक करेंगे और आपका जो मोबाइल नंबर है, ईमेल एड्रेस है या रेजिडेंशियल एड्रेस है, इसको आप यहाँ पर करेक्ट कर देंगे। करेक्ट करने के बाद सेव के बटन को प्रेस करेंगे। इस तरीके से आपकी जो कॉन्टैक्ट डिटेल है वो एडिट हो जाएंगी।
इसके बाद आपके लिए एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट। इस पॉइंट में आपको अपने एम्प्लॉयमेंट की नेचर को डिक्लेयर करना है। इसमें एक लिस्ट दी गई है जिसमें पहला है सेंट्रल गवर्नमेंट, दूसरा है स्टेट गवर्नमेंट और तीसरा है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। ये जो तीनों ऑप्शन हैं ये उन एम्प्लॉय के लिए हैं जो अभी सर्विस में हैं। इसके आगे पेंशनर्स के लिए ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें पहला है सीजी पेंशनर्स यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पेंशनर्स, दूसरा है एसजी पेंशनर्स यानी कि स्टेट गवर्नमेंट के पेंशनर्स, तीसरा है पीएसयू पेंशनर्स यानी कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के पेंशनर्स, चौथा है अदर पेंशनर्स यानी कि जो प्राइवेट सेक्टर के पेंशनर्स हैं उनके लिए ये पॉइंट है। इसके बाद पांचवें नंबर पर है अदर्स यानी कि जो इसमें से किसी भी कैटेगरी में नहीं आते हैं वो अदर्स के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। और आखिरी है फैमिली पेंशनर्स के लिए, यानी कि जो व्यक्ति ऊपर की किसी कैटेगरी में कवर नहीं हो रहे हैं और उनको फैमिली पेंशन मिल रही है तो उनको यहाँ पर फैमिली पेंशन के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर सीजी पेंशनर्स यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पेंशनर्स को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद सेक्शन बताया जा रहा है कि कौन से सेक्शन में ये रिटर्न फाइल की जा रही है। सेक्शन 139(1 फ्रेश रिटर्न को फाइल करने के लिए है जो ड्यू डेट से पहले सबमिट की जाती है। इसके बाद यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जो कि आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर आप इस रिटर्न को न्यू टैक्स रिजाइम में फिल कर रहे हैं या ओल्ड टैक्स रिजाइम में फिल कर रहे हैं। इन दोनों में जो मुख्य अंतर है वो डिडक्शंस का है। नए टैक्स रिजाइम में किसी प्रकार के डिडक्शन को अलाउ नहीं किया गया है, केवल जो गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन होता है एनपीएस एम्प्लॉय के संबंध में उसी को ही अलाउ किया गया है, बाकी कोई डिडक्शन अलाउ नहीं है। जबकि ओल्ड टैक्स रिजाइम में स्टैंडर्ड डिडक्शन भी है, एग्जम्पशंस भी हैं और सेविंग्स की डिडक्शंस भी हैं। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि अगर आप अपनी रिटर्न को पुराने टैक्स के हिसाब से जमा करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को नो करेंगे, और अगर आप नए टैक्स के स्लैब के हिसाब से इसको जमा करना चाहते हैं तो इस ऑप्शन को यस करेंगे। फिलहाल मैं इस ऑप्शन को नो कर रहा हूं। इसके बाद आप अपनी बैंक डिटेल्स को यहाँ पर चेक करेंगे। अगर आपने बैंक अकाउंट को ऐड नहीं कर रखा है तो यहाँ ऐड अनदर का बटन है, इससे आप बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। जो बैंक अकाउंट आप यहाँ पर ऐड करेंगे उनमें से किसी एक बैंक अकाउंट को आपको रिफंड के लिए भी सेलेक्ट करना होगा और इसके बाद इस डिटेल को हम कंफर्म कर देंगे। जैसे ही ये डिटेल कंफर्म करते हैं, पर्सनल इंफॉर्मेशन के सामने कंफर्म्ड का नोटिफिकेशन आ जाता है। जैसे ही पहला पॉइंट कंफर्म होता है, दूसरा पॉइंट जो ग्रॉस टोटल इनकम का है ये एक्टिवेट हो जाता है। इसकी डिटेल्स को कंफर्म करने के लिए इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करते हैं तो सैलरी से एग्जम्पशंस के बारे में आपसे कंफर्मेशन लेता है। यहाँ पर लास्ट में ये पॉइंट दिया गया है any other exemption from salary income, इसको हम यहाँ पर यस कर लेते हैं। यहाँ पर सैलरी इनकम में मिलने वाले एग्जम्पशंस की लिस्ट दी गई है।
इस लिस्ट में तीसरे पॉइंट पर दिया गया है डेथ कम रिटायरमेंट ग्रेजुएटी। पिछले फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में अगर आपको रिटायरमेंट ग्रेजुएटी या डेथ ग्रेजुएटी का कोई अमाउंट रिसीव हुआ है तो उसको यहाँ पर तीसरे पॉइंट में भरना है। इसके लिए यहाँ इस बॉक्स में हम टिक लगा देंगे और इसके सामने रिटायरमेंट ग्रेजुएटी या डेथ ग्रेजुएटी के अमाउंट को भर देंगे। इसके बाद चौथे पॉइंट में दिया गया है लीव एनकैशमेंट ऑन रिटायरमेंट। अगर आपको पिछले फाइनेंशियल ईयर में रिटायरमेंट के टाइम पर या एम्प्लॉय की डेथ होने के बाद उसकी फैमिली को लीव एनकैशमेंट का कोई अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उसको यहाँ पर इस पॉइंट में भरना है। इसके लिए यहाँ इस बॉक्स के ऊपर टिक लगा देंगे और जितना अमाउंट प्राप्त हुआ है उसको इस बॉक्स में फिल कर देंगे। इसके बाद पांचवें पॉइंट में दिया गया है कंपनसेशन का अमाउंट। अगर आपको किसी प्रकार का कोई कंपनसेशन का अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उसके लिए यहाँ इस बॉक्स के ऊपर टिक लगा देंगे और इसके सामने इस बॉक्स में कंपनसेशन के अमाउंट को फिल कर देंगे। इसके बाद छठे पॉइंट में दिया गया है कम्यूटेड वैल्यू ऑफ पेंशन। अगर आपको पिछले फाइनेंशियल ईयर में पेंशन के कम्यूटेशन का कोई अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उस अमाउंट को इस पॉइंट में भरा जाना है। इसके लिए यहाँ इस बॉक्स के ऊपर टिक लगाएंगे और इसके सामने ये जो बॉक्स दिया गया है इसमें पेंशन के कम्यूटेशन के अमाउंट को फिल कर देंगे। इस लिस्ट के आगे के आइटम को देखने के लिए यहाँ पर शो मोर लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके अगले पॉइंट में दिया गया है कि अगर आपको वॉलेंट्री रिटायरमेंट या सर्विस के टर्मिनेशन के बाद कोई अमाउंट रिसीव हुआ है तो उस अमाउंट को इस पॉइंट में भरा जाना है। इसके लिए यहाँ पर टिक लगा देंगे और इसके सामने जो बॉक्स दिया गया है इसमें अमाउंट को फिल कर देंगे। इसके लास्ट पॉइंट में दिया गया है कि पिछले वित्तीय वर्ष में अगर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी अप्रूव्ड स्कीम के अंतर्गत कोई कंपनसेशन का अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उसको इस पॉइंट में भरा जाना है। इसके लिए यहाँ पर इस बॉक्स में टिक लगा देंगे और इसके सामने जो बॉक्स दिया गया है इस बॉक्स में उस अमाउंट को फिल कर देंगे। इसके बाद यहाँ कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले इनकम फ्रॉम सैलरी के सामने जो एडिट का बटन दिया गया है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर पहले पॉइंट के ए पॉइंट में पिछले फाइनेंशियल ईयर में आपको जितना भी अमाउंट रिसीव हुआ है, चाहे वो अमाउंट आपकी पेंशन का है या आपके पेंशनरी बेनिफिट जैसे कि ग्रेजुएटी का है या लीव एनकैशमेंट का है या कंपनसेशन का है या फिर पेंशन के कम्यूटेशन का अमाउंट है, इस प्रकार के सारे अमाउंट का जो टोटल है वो यहाँ पर ए पॉइंट में भरा जाना है। एग्जाम्पल के लिए हम मान लेते हैं कि आपको जो टोटल अमाउंट प्राप्त हुआ है वो 40 लाख रुपए है, तो 40 लाख रुपए के इस अमाउंट को यहाँ पर पॉइंट ए के सामने इस बॉक्स में फिल कर देंगे। इसके बाद पॉइंट टू में एग्जेम्प्ट अलाउंस दिए गए हैं जो हमने पिछले पेज पर फिल किए थे, जिसमें हमने ग्रेजुएटी के 10 लाख रुपए फिल कर लिए थे, लीव एनकैशमेंट में 5 लाख रुपए फिल किए थे और पेंशन के कम्यूटेशन के 5 लाख रुपए फिल किए थे। इस प्रकार से हमने टोटल 20 लाख रुपए फिल किए थे जो यहाँ पर पॉइंट टू में एग्जेम्प्ट अलाउंसेस के सामने इस बॉक्स में दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद यहाँ पर सेव के बटन को प्रेस करेंगे।
अगर आपको सैलरी के अलावा दूसरे सोर्सेज से भी कोई इनकम प्राप्त हो रही है तो अदर सोर्सेज से होने वाली इनकम को यहाँ पर इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के अंदर ऐड किया जाएगा। इसके लिए यहाँ पर ऐड अनदर का बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अदर सोर्सेज से होने वाली इनकम को ITR में किस प्रकार से भरा जाएगा, इस बारे में एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड की जा चुकी है। इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके बाद लास्ट पॉइंट में दिया गया है एग्जेम्प्ट इनकम। इस पॉइंट के अंदर केवल रिपोर्टिंग पर्पज के लिए इनकम को डिक्लेयर किया जाएगा। इस प्रकार की इनकम को इनकम टैक्स की कैलकुलेशन में शामिल नहीं किया जाता है। एग्जेम्प्ट इनकम को ऐड करने के लिए यहाँ पर ऐड डिटेल्स का बटन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। एग्जेम्प्ट इनकम की टाइप के लिए यहाँ पर लिस्ट दी गई है। इस लिस्ट में पहला पॉइंट है एग्रीकल्चर इनकम। ITR 1 में पाँच हज़ार रुपये तक की एग्रीकल्चर इनकम को डिक्लेयर किया जा सकता है। अगर आपको पिछले फाइनेंशियल ईयर में पाँच हज़ार रुपये तक की एग्रीकल्चर इनकम प्राप्त हुई है तो उसके लिए यहाँ पर इस पॉइंट को सेलेक्ट कर लेंगे और उस अमाउंट को यहाँ पर फिल कर देंगे। दूसरे पॉइंट में दिया गया है कि अगर किसी नेचुरल डिजास्टर जैसे कि भूकंप आ जाना या बाढ़ आ जाना या सूखा पड़ जाना के कारण किसी केंद्र सरकार या राज्य सरकार के द्वारा आपको कोई कंपनसेशन का अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उसके लिए हम यहाँ पर इस दूसरे पॉइंट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर उस कंपनसेशन के अमाउंट को फिल कर देंगे। तीसरे पॉइंट में दिया गया है कि अगर आपको पिछले फाइनेंशियल ईयर में किसी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी एलआईसी या किसी दूसरी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी का कोई मैच्योरिटी का अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उसके लिए यहाँ पर इस तीसरे पॉइंट को सेलेक्ट करेंगे और इस बॉक्स में उस अमाउंट को फिल कर देंगे। इसके नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि अगर आपको पिछले फाइनेंशियल ईयर में जीपीएफ का कोई अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उसको यहाँ सेक्शन 10 11 के अंदर फिल किया जाएगा। इसके लिए यहाँ पर स्टेचुरी प्रोविडेंट फंड रिसीव्ड को सेलेक्ट करेंगे और जीपीएफ के उस अमाउंट को यहाँ पर इस बॉक्स में फिल कर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि अगर आपको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ईपीएफ, इसके नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि अगर पिछले फाइनेंशियल ईयर में आपको एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड यानी कि ईपीएफ का कोई अमाउंट प्राप्त हुआ है तो उसको यहाँ पर सेक्शन 10 12 के अंदर भरा जाएगा। इसके लिए यहाँ पर इस पॉइंट को सेलेक्ट करेंगे और उस अमाउंट को इस बॉक्स में फिल कर देंगे। इसके नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि अगर आपको कोई approved superannuation fund receive हुआ है तो उसके लिए इस पॉइंट को सेलेक्ट करेंगे और उसके अमाउंट को इस बॉक्स में फिल कर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि अगर एजुकेशन की कॉस्ट के लिए किसी प्रकार की कोई स्कॉलरशिप का अमाउंट आपको पिछले वित्तीय वर्ष में प्राप्त हुआ है तो उसको यहाँ पर सेक्शन 10 16 के अंदर फिल किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किसी प्रकार के अवार्ड के रूप में आपको कोई अमाउंट दिया गया है तो उसके लिए यहाँ पर सेक्शन 10 17 ए को सेलेक्ट करेंगे और उस अमाउंट को यहाँ पर फिल कर देंगे।
नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि ऐसे एम्प्लॉय जिनको परमवीर चक्र मिला है या महावीर चक्र मिला है या वीर चक्र मिला है या ऐसा ही और कोई दूसरा गैलेंट्री अवार्ड मिला है, तो ऐसे एम्प्लॉय को जो पेंशन मिल रही है तो पेंशन के उस अमाउंट को इनकम टैक्स के अंदर फुल्ली एग्जेम्प्ट किया गया है। उसके लिए यहाँ पर सेक्शन 1018 को सेलेक्ट किया जाएगा और इस प्रकार का जो अमाउंट है उसको यहाँ पर इस बॉक्स में फिल कर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है डिफेंस मेडिकल डिसेबिलिटी पेंशन, यानी कि डिफेंस एम्प्लॉयज़ को जो डिसेबिलिटी पेंशन है वो भी इनकम टैक्स के अंदर फुल्ली एग्जेम्प्टेड है। इस प्रकार की पेंशन को फिल करने के लिए यहाँ पर डिफेंस मेडिकल डिसेबिलिटी पेंशन के ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और डिसेबिलिटी पेंशन के टोटल अमाउंट को यहाँ पर इस बॉक्स में फिल कर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है कि आर्म्ड फोर्सेस के ऐसे एम्प्लॉय जिनकी ड्यूटी के ड्यूरेशन में डेथ हो जाती है और उनकी फैमिली को जो फैमिली पेंशन मिल रही है उस फैमिली पेंशन का पूरा अमाउंट इनकम टैक्स में एग्जेम्प्ट किया गया है। उसके लिए यहाँ पर सेक्शन 1019 को सेलेक्ट किया जाएगा और फैमिली पेंशन के पूरे अमाउंट को यहाँ पर इस बॉक्स में फिल कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर ऐड के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद लास्ट में आकर के हम यहाँ पर कंफर्म के बटन को प्रेस करेंगे। जैसे ही हम इसको कंफर्म करते हैं, ऐसे ही हमारा जो दूसरा पॉइंट है ग्रॉस टोटल इनकम का, ये कंफर्म हो जाता है और इसके कंफर्म होने के बाद जो टोटल डिडक्शन का फील्ड है ये ओपन हो जाता है। इन सभी पॉइंट्स की स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर की वीडियो ऑलरेडी अपलोड की जा चुकी है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप इस वीडियो को देख सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपने इस वीडियो को आखिर तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। नमस्कार।